Your channel. आज हम बात करेंगे IC 85 में री Insurance Chapter-13, जो कि है हमारा Inward Reinsurance Business। अभी चैप्टर 13 में बाकी टॉपिक्स भी हैं, लेकिन इस वीडियो में हम बात करेंगे Inward Reinsurance Business की, कि री Inward Reinsurance Business क्या होता है। देखिए, बेसिकली जो हमारा री Insurance Business होता है वो दो तरह से होता है। एक होता है Inward Reinsurance Business और दूसरा होता है आउटवर्ड री Insurance Business. देखिए, जब आप बुक पढ़ते हैं तो बहुत सारे वर्ड्स ऐसे होते हैं, टर्म्स ऐसी होती हैं जो आप पढ़ते जाते हैं और आपका मन करता है कि इसको मैं ऐसे एज it is याद कर लूँ कि हाँ, Inward Reinsurance Business होगा तो, अ, ऐसा होता है और आउटवर्ड री Insurance Business होगा तो ऐसा होता है, रटना। बट हमें उसके कॉन्सेप्ट पता होने चाहिए, क्योंकि हर वर्ड की अगर हमें मीनिंग पता हो जाएगी तो हमें लर्निंग आसानी से मिल सकती है, हम उसे रटना नहीं पड़ेगा। तो हम बात करते हैं री Insurance Business में इनवर्ड और आउटवर्ड री Insurance Business की। आइए बात करते हैं। तो री Insurance Business हमारा बेसिकली दो तरह का होता है, एक Inward Reinsurance Business और एक आउटवर्ड री Insurance Business. तो इनवर्ड कब होता है और आउटवर्ड कब होता है, ये दोनों चीजें आपको समझनी पड़ेंगी। जब भी कोई री Insurance कंपनी या कोई Insurance कंपनी किसी फॉरेन Insurance कंपनी का बिजनेस अपने री Insurance डिपार्टमेंट में लिखती है, I mean underwrite करती है, तो वो हमारा कहलाता है Inward Reinsurance Business. Inward Reinsurance का क्या मतलब हुआ? मैं एक कंपनी हूँ, ठीक है, ये एक कंपनी है और ये इसका ग्लोबल प्रेजेंस है, ठीक है, ये यूएस में भी है, ठीक है, ये यूके में भी है या नहीं भी है। <clears throat> तो अगर यूएस से कोई बिजनेस आया तो वो क्या करेगा, यूएस से पैसा इस कंपनी में आ, आ रहा है और वो पैसा किस डिपार्टमेंट में आ रहा है, री Insurance डिपार्टमेंट में आ रहा है, ठीक है। तो जब भी कोई री Insurance कंपनी या Insurance कंपनी फॉरेन बिजनेस अपनी बुक्स में लिखती है कि भाई मेरे को यूएस से इतना प्रीमियम सीड हुआ, मिला है ना, तो किसी रिस्क के अगेंस्ट में मिला होगा, तो जो प्रीमियम आपको मिला वो आपको इनवर्ड हुआ, मतलब वो हमारा री Insurance Business हमारी बुक में फॉरेन से आया, तो जब आया तो इनवर्ड हुआ, तो Inward Reinsurance Business. अब ये आता कैसे है, देखिए री Insurance Business जो है वो हम दो तरह से एक्सेप्ट करते हैं, एक तो रेसिप्रोसिटी, इस पे मैं वीडियो बनाऊँगा आगे, ठीक है, रेसिप्रोसिटी से भी आता है, और दूसरा हमारा कि हम एक्सेप्ट कर रहे हैं रिस्क दूसरे किसी री Insurance कंपनी से या Insurance कंपनी से। तो मैंने क्या बताया आपको, बताया कि Inward Reinsurance Business क्या होता है। जब एक री Insurance कंपनी क्या करती है या Insurance कंपनी राइट कर रही है फॉरेन बिजनेस को अपनी री Insurance डिपार्टमेंट में, तो उसे हम कहते हैं Inward Reinsurance Business. Inward, inward क्या करेगा, कहीं से आएगा तो इनवर्ड, कैसे आएगा? रेसिप्रोसिटी से आएगा, और हम जब एक्सेप्ट करेंगे रिस्क को अदर री Insurance कंपनी से या Insurance कंपनी से, ठीक है। I hope ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी। तो सिमिलरली आउटवर्ड क्या हुआ, तो हमारा आउटवर्ड री Insurance बिजनेस हुआ जब री Insurance कंपनी या Insurance कंपनी अपना बिजनेस सीड कर रही है, आउट भेज रही है अपने बिजनेस को री इंश्योरर को, जो कि हमारी कंट्री से बाहर है, तब उस ऐसे री Insurance ट्रांजैक्शन को हम बोलते हैं आउटवर्ड री Insurance ट्रांजैक्शन। इनवर्ड मतलब बाहर का बिजनेस इन आया, ठीक है, यूएस यूके कहीं से बिजनेस इन आया और यहाँ का बिजनेस बाहर गया तो आउटवर्ड। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि भाई इसकी नीड क्या है, Inward Reinsurance की नीड क्या है, हम इनवर्ड मतलब विदेशों से पैसा क्यों लें, है ना, मतलब अपना बिजनेस हम विदेश में क्यों लेके आए, Inward Reinsurance क्यों कराएँ, जिससे कि हमारा नेट रिटेन्ड प्रीमियम जो है वो हमारा इंक्रीज रहे। देखिए हम क्या करते हैं, हम कुछ ना कुछ अपना री Insurance कहीं ना कहीं से कराते हैं तो हमारा बिजनेस जाता है, तो हम अगर किसी और का री Insurance कर लेंगे तो क्या होगा, तो थोड़ा प्रीमियम हमें री Insurance के टर्म्स में आ जाएगा, तो हमारा क्या होगा, रिटेन्ड प्रीमियम बढ़ जाएगा। थोड़ा हमने सीड किया और थोड़ा हमने अपने आप से, मतलब हमने अपने डिपार्टमेंट में वापस ले लिया through reinsurance. Lower expense ratio हो जाएगा, क्यों? देखिए अब एक्सपेंस रेशियो इसको समझिए कैसे। मैं जब री Insurance बिजनेस अपना बिजनेस लेके आ रहा हूँ और उस बिजनेस को मैं किसी को दे रहा हूँ, तो उस बिजनेस को लाने के लिए, नॉर्मल Insurance बिजनेस को लाने के लिए मैं कुछ एक्सपेंस कर रहा हूँ, ठीक है। मगर जब मैं उसको भेज रहा हूँ तब मुझे उसके एवज में क्या मिल रहा है, कमीशन मिल रहा है, ठीक है। तो वो कमीशन तो मुझे मिलेगा ही, तो वो कमीशन मेरे को एक्सपेंस रेशियो में हेल्प करेगा, ठीक है। अब लोअर एक्सपेंस रेशियो होगा। अब प्रीमियम इनकम हम क्या कर रहे हैं, to obtain a better and wide spread of business by underwriting business from overseas, ठीक है, हमारे बिजनेस का स्प्रेड बढ़ रहा है। To counteract the drain of foreign exchange on account of reinsurance ceded abroad, सही बात है, जो पैसा हमारा फॉरेन में जा रहा है थ्रू री Insurance वो कुछ वापस आ रहा है थ्रू Inward Reinsurance, ठीक है। तो ये I hope ये चीजें आपको क्लियर हो गई, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट है हमारा कि to earn an investment income, investment income को अर्न करने के करने के लिए जो कि हमारी कैश फ्लो रिजल्ट कर रही है इनवर्ड एक्सेप्टेंसेस से क्या हो रहा है, हमारा पैसा यहाँ आ रहा है तो हम क्या कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट इनकम हमारी बढ़ रही है भाई, उस पैसे को हम इन्वेस्ट करेंगे ना कहीं। Insurance कंपनियाँ क्या करती हैं, अपना जो पैसा होता है वो क्लेम्स में देती हैं और इन्वेस्टमेंट करती हैं ज्यादा से ज्यादा।
To act as a window on international reinsurance market. भाई अब जब आप करेंगे विदेशों में ट्रेड करेंगे, ठीक है, री Insurance लाएँगे, अपना Insurance उधर भेजेंगे, इनवर्ड आउटवर्ड चीजें करेंगे, तब क्या होगा, आप रिसेंट डेवलपमेंट जो हो रही हैं री Insurance में या Insurance में, उन टेक्निक्स को यूज करेंगे, दुनियादारी मतलब दुनिया में जितने भी आपके काउंटर पार्ट्स हैं उनसे आप जब इंटरेक्ट करेंगे तो एक बेटर प्रैक्टिस अंडरस्टैंडिंग बनेगी। I hope ये चीज़ आपको समझ में आ गई कि Inward Reinsurance क्यों ज़रूरी है, Inward Reinsurance क्या है, आउटवर्ड री Insurance क्या है। तो thank you for watching and please comment, like, subscribe the channel. Thank you.